Hello everyone, I am Mudita and you are watching your favorite one and only Mudita IS Warriors So Class 10 Guru Purnima को CBSC ने आपको बहुती अच्छा गिफ्ट दे दिया है और ये गिफ्ट है आपका स्लेवर्स जैसे कि मैंने आपको मॉर्णिंग में बता दिया कि आपका स्लेवर्स रिलीज हो चुका है 4 Class 9 to 12, 10 and 12 की बात की जा रही थी स्लेवर्स रिलीज कर दिया गया है तो बहुत अच्छी बात है यहां पर मैं आपको साइंस का बताने वाली हूं स्लेवर्स इस वीडियो में Class 10 यहां पर आप लोग देख सकते हैं Evolution Scheme Theory यहां पर हम साइंस की बात कर रहे हैं आपका स्लेवर्स क्या रहने वाला है तुप का स्लेवर्स यहां यहां से आपको सारे त्योरी कोश्टिन्स मिलेंगे यहां थी चाप्टर्स की बात करें आपके NCRT में 16 चाप्टर्स हैं साइंस की बुक में तो यहां पर देखिए आपको टर्म वन में चाप्टर दिया जा रहा है कैमिकल सबस्टेंस नेचर बिहेवियर जिसमें आपका चाप्टर इंक्लूड होता है चाप्टर 123 यह तीनों चाप्टर आ मैंने करवाए हैं वह आपको टर्म वन में मिल रहे हैं कैमिकल एक्शन इक्वेशन आपको दो तीन बार पढ़ा दिया है चाप्टर 123 यहां पर हमें टू और त्री और करना पड़ेगा यह दोनों केमिस्ट्री के हैं ठीक है एसिड बेस वाला चाप्टर भी आएगा इसके आपका चाप्टर 6 आएगा लाइफ प्रोसेस अगें पिकेडियंस यह चाप्टर मैंने आपको कम्प्लिट करवा दिया है लाइफ प्रोसेस पूरा डिटेल में एक-एक सारा प्रोसेस आपको करवाया गया है पार्ट में वीडियो दिये गए थे रैस्पिरेटरी सिस्टम सिस्टम तो अभी अगर नहीं देखा था ना तो अब जाके देख लो तर्म 1 में आपको स्लेवस दे दिया है और इसके बात फिजिक्स में रेखिए आपको चाप्टर 10 एं 11 आपका चाप्टर वही हो गया लाइट वाला और 11 आपका आजाएगा कलरफुल वर्ड आई एंड is the colourful word physics में इसे मैंने आपको चाप्टर 10 करवा दिया है electricity भी करवाया था लाइट भी करवाया था यहां से बस हमारे पास चैप्टर 11 रहता है अगर आप तक वं साइंस की बात करोगे तो यहां से मैंने 10 करवा रखाए 6 करवा रखाए 1 करवा रखाए को मिस्ट्री से सिफ ह आपको मिलेंगे 6 chapter अकेले 10 mark का है life process बहुत वेटेज रख रहा है 10 तंबर का अकेला chapter है और यहां से 10 11 आपका 14 marks का है अगर हम term 2 की बात करें जो आपका December में conduct होगा November and December में यहां पे आपको chemistry से मिलेगा chemical substance natural behavior chapter 4 and 5 chapter 45 आपका वही carbon and compound हो जाएगा और periodic classification periodic table जो पढ़ाई जाती है वो दो chapter होंगे दोनों अच्छे chapter है 10 marks के यह term 2 में आएंगे physics में biology में chapter 8 and 9 chapter 8 आपका आजाता है how do organism reproduce life process और organism reproduce दोनों को साथ में नहीं दिया जाता तो 8 आपका आएगा next term में heritage evolution biology का थोड़ा सा difficult chapter है यह भी आपका term 2 में आएगा 8 और 9 मिला के आपका 13 मार्क के होंगे और अगर effect of current की बात करें physics से तो 12 and 13 13 आपका magnetic effect हो जाते है और electricity हो जाता है जो मैं पढ़ा चुके हूं यह आपका 12 marks का एगा term 2 में 15 चैप्टर नाच्राल resources 5 मार्क का है यह भी term 2 में मतलब term 2 में आप देखेंगे chapter थोड़े से ज्यादा आ रहे है in comparison to term 1 in science अगर हम total marks distribution की बात करें 80 marks का आपका theory session रहने वाला होता है तो 80 marks आपका term 1 and term 2 मिलाके दिया जाएगा 80 marks ओके वो cbsc पर depend करता है कि कैसे वो weightage देगा cbsc ने clearly बोले अगर first term अच्छे से होता है तो उसको weightage ज्यादा दे देंगे अगर second term अच्छे से हो पाता है तो उसको weightage ज्यादा दे देंगे ठीक है according to the situation की कौन सा सही से conduct कराया जाता है और दोनों सही से conduct होंगे तो दोनों को 50-50% का weightage दे दिया जाएगा अगर हम internal assessment की बात करें तो term 1 के internal assessment में आपको 10 mark दिये जाएंगे term 2 के assessment में आपको 10 mark दिये जाएंगे और इससे हमारा grand total बनेगा 100 mark यानि internal assessment आपको class 10 term 1 में भी करना है and term 2 में भी करना है अब बात करते हैं हम term 1 में slavers की बात करते हैं topics की बात करते हैं यहां पर मैंने बता है chemistry में आपका chapter 1, 2, 3 आ रहे है chemistry के 3 chapter आ रहे है chemical reaction equation में हमारा topic क्या है chemical reaction, chemical equation इसके बाद balance chemical equation ठीक है आपका basic definition क्या है, equation, chemical equation की definition क्या है, how to balance chemical equation, implementation of balance chemical equation, types of chemical reaction की आपकी कौन कौन सी हो गई, combination, substitution, decomposition, decomposition, displacement, double displacement, जितनी भी तरह की reaction है इसके बाद यहां पर नाम भी दे रखे, combination, decomposition, displacement, double displacement, precipitate, neutralization, oxidation, reduction, यह सारी definition मैंने आपको वीडियो में पढ़ाई थी, notes भी दिये थे तो उठाओ और revise करना, start कर दो अगर नहीं किया था, और notes नहीं लिये थे तो इसके बाद अगर हम chapter 2 की बात करें, acid, base and salts यह हमें पढ़ना है, acid, base and salts में, their definition, term, finishing, सबकी definition आपको पढ़नी है H and, O and, किसमें होते हैं, acid, base में, general property of acid and base, इसके बाद इनकी chemical property बढ़नी है, concept of pH scale, how to check acid, हम बोलते हैं, कितना acidity जादा है, basicity जादा है, तो इस चीज़ को pH पे आप कैसे identify करते हो, हमारी daily life में pH का क्या use है, ठीक है, daily life में जो हम substance use करते हैं, उनका pH कितना होता है, sodium, hydroxide, bleaching powder, आपको इस chapter के end में कुछ chemicals दिये हैं, जिनका आपको basic नाम दिया है, chemical नाम दिया है, उनका use दिया है, and property दिया है, जिसमें आपका आजाते है, bleaching powder, baking soda, washing soda, plaster of Paris, plaster of Paris, जब plaster लगाया जाता है, यही होता है, इसका chemical formula और name आपको, और properties पढ़नी होगी, chapter 3, metal and non metal, जो class 10 के लिए थोड़ा सा difficult हो जाता है, जब हम इसका purification पढ़ते हैं, तो यहाँ पे आपको क्या के दिया गया है, properties of metal and non metal, properties basic हम करेंगे, reactivity series करेंगे, यह तो आता ही आता है, formation of properties of ionic compound, यह करने वाले हैं, that's it, all right, ठीक है, यानि यहाँ पे chapter 3 में, जो आपका purification था, वो नहीं दे रखा, ठीक है, chapter 3 जो होता है, इसके दो पार्ट होते हैं, एक तो यह आपका simple part हो गया, दूसरा होता है कि पूरा ore purification, कि हम किस तरीके से oxides को separate करते हैं, किस तरीके से sulfides को separate करते हैं, उसका एक long process है, तो वो आपको detail वाला portion नहीं दिया है, that means वो हमें हटा दिया है, reactivity series, formation और compound, simple चीज़े दी है, chapter 3 से, तो बहुत easy हो रहा है, one or two chapter में सब कुछ दिया है, third chapter का आपको आधा portion दिया है, half portion दिया है, बाखी हटा दिया है, that's good, life process की बात करें हम, तो यहाँ पे living being, basic concept of nutrition, ठीक है, तो यहाँ पे आपको सारे पढ़ने होंगे, respiration पढ़ना होगा, transportation, excretion, और excretion in plants and animals, plants की बात करोगे तो पूरा xylem phloem का, animal की बात करोगे तो पूरा आपका kidney वाला system आजाएगा, ठीक है, यानि की आपको life process में भी थोड़े थोड़े portion हटाएं हैं, बट almost सारा cover किया हुआ है, chapter 6 से, अगर हम chapter 10, light की बात करें, so light से आपका काफी कुछ आता है, numerical यही से आने वाला है, एक ही chapter आपको numerical का मिल रहा है, chapter 10, क्योंकि 11 तो पूरा theoretical chapter है, तो 10 में आपका है, reflection of light by curved surface image formed by the spherical mirror, center of curvature, मतलब यह जो सारा principle, focus, focal length, जो भी mirror की हैं और lens की हैं, इसके बाद आपका derivation not required, that means जो इसका derive है, कि lens formula, mirror formula, 1 plus V, 1 plus U, equal to 1 by F, इसके जो derivation है, वो आपको बोल रहा है, नहीं required है, आपको बस theory theory करनी है, formula करना है, और magnification करना है, reflection, law of reflection, refractive index, reflection by spherical mirror, इसके बाद lens formula है, यहाँ पे भी बोल रहा है, derivation not allowed, that means, कि आपको simple simple चीज़े करनी है, numerical करना है, जो formula होगा, उसमें numerical करोगे, लेकिन उसका derivation नहीं करना है, यानि आपको formula derive करने को नहीं आएगा, प्रूफ करने को नहीं आएगा, और यह अच्छी बात है, काफी सही कर दिया है, इसके बाद 11 में, अगर हम बात करें, chapter 11 में, तो 11 में आपको क्या बोल रहा है, reflection of light through a prism, prism के through reflection कैसे होता है, ठीक है, यह आपको पढ़ाया जाएगा, इसके बाद dispersion of light, scattering of light, application in daily life, तो गईस देखें, 11 में भी आपको half chapter दे रहा है, half chapter दे रहा है, 11 में, 11 में हमारा जो chapter है, वो human eye and colorful world, तो जो human eye है ना, वो last year भी आपका human eye वाला portion हटा दिया था, जहां पढ़ते थे, myopia क्या होता है, hyper mitropia होते है, press biopia क्या होता है, eyes effect और उसका correction पढ़ते उस चीज को हटा दिया गया है, यहां पर बस क्या दे रहा है, prism वाला experiment दे रहा है, depression, scattering और जो scattering phenomena होता है, sky blue क्यों दिखता है, stars twinkle क्यों क्यों करते हैं, तो जो हमें last year slavers दिया था, 30% slavers reduction में, तो भी इतना ही दिया था, यानि human eye वाला part हटा दिया है, बहुत अच्छी बा term 1 का detailed slavers है, term 2 की बात करें, carbonates compound में, तो यहां पर देखिए, carbonates compound में आपको बोल रहा है, carbon compound, carbon bond, other compound, versatile nature, homologous series, यानि carbonate compound भी एक tough chapter माना जाता है, chemistry का, लेकिन यहां पर भी chapter में आपको half chapter दे रहा है, full chapter नहीं दे रहा है, half chapter में दे रहा है, यहां पर आपका आता है, nomenclature, naming क के लिए पूरा जो आपकी सारे series होती है, हमारे helping groups होते हैं, जिनको join करते हम, वो सारा चीज आपको हटा दिया गया है, देखिए, आपको क्या दे रहा है, covalent bonding दे रहा है, versatile nature, homologous series, that's it, यह आपका chapter का one third part ही है, बाकी जो chapter है, carbon compound का वो remove कर दिया है, term 2 में, पिछले साल भी यह चीज़ की गई थी, periodic classification की अगर हम बात करें, तो periodic classification में आपको बोला है, attempt to classification of element, ओके, यहाँ पे हम अलग-अलग scientist का पटे, doverent train, band leave का, octate law, newlands का, ठीक है, यह आपको करना है, atomic, metallic, non-metallic properties, ओके, तो फिफाइव चैप्टर से आपको दिया जा रहा है, सब कुछ, इसके आपको देखिए, how do organism reproduce में, आपका AIDS, HIV, reproduction, हा, यहां से तो almost चीज़े cover की जा रही है, heredity and evolution में इस आधा chapter दिया जाएगा, chapter 9 से भी आपका half portion हटाया गया, देखिए, heredity, ठीक है, model, law of inheritance, sex determination, ओके, यानि वही चीज़ करी जा रही है, जो last year किया गया था, जो हमारा slave, जो portion हटाया गया था, वो चीज़े हटायी जा रही है, इस बार भी, heredity evolution में से heredity आपको पढ़ाया गया था, evolution को remove किया गया, तो वही चीज़े की heredity को रखा, evolution को हटाया गया है, यह मतलब वही चीज़े की आपको half-up करना है, और वो भी term two में, divide कर दिया है, दो term में divide कर र इलेक्तिशितिटी में आपका Ohms Law हो गया आपको बीशिस्टिवीटी Factor अकेक पैलरोर सिरीस कॉंबिनेशन में अप्लिकेशन एल्याइड व्युत्तिती तो आलोव स्टों ही है मैगनीटिक की बात करें तो मैगनीटिक में आपको तो इसके भी में में टॉपिक जो आपके 13 चाप्टर के वह कवर कर रहा है फ्लैमिंग्स लेप्ट हैं रूल लास्ट यह थीन चैप्टर से कुछ पोर्शन जाद ही हटा दिये थे बढ़ अभी ठीक है सही है 13 चैप्टर का सही है इसके बाद फिर है चैप्टर 15 आपका जो आत सब्सक्राइब यहां से भी आपकी चीज़े कवर हो रही है और मोर्श चैप्टर तो यह आपका पूरा 15 चैप्टर का डिस्टिब्यूशन है जहां हमने देखा कि जो चैप्टर दिये जा रहे हैं उसमें से भी कुछ चैप्टर का आपको हाफ पोर्शन दिया जा रहे हैं तो टम्स हटाई थी लास्ट यह वो चीज़े इस बार भी हटाई हुई है अगर हम बात करें इंटर्नल एसिस्मेंट की तो इंटर्नल एसिस्मेंट में कोई आपका जो साइन्स का चैप्टर 16 रह जाता है ना मैनेजमेंट ऑफ नैच्रल डिसोर्स यह आपको केवल और केव केवल और केवल इंटर्नल एसिस्मेंट के लिए प्रिपेयर करना है और यहां पर आपको टॉपिक्स दे रखे हैं मतलब चैप्टर 16 आपको पढ़ना है इन टॉपिक्स को पढ़ना है कि नाच्रल सोर्स बिग डैम एडवेंटर्स लिमिटेशन अल्टरनेटिव ठीक है ले केवल इंटर्नल के लिए पढ़ना है बात इकशाम के लिए चैप्टर को नहीं पढ़ना है अब बात कर ले से आपको है Цsın क्ह歌 छुपिक्र को प्रेक्टेडिकल की बात करें कि अलॉंसच थियूरी क्लासिस तो प्रैक्टिकल भी आपके डिवाइड कर दिये हैं टर्म 1 एंट टू में टर्म 1 में कौन से करना है लिस्ट आपको दिया हुआ है यहां पर दिया हुआ है finding the pH following sample आपको pH find करना होगा पी एच पेपर यूनिवर्सल इंटिगेटर से dilute hydrochloric acid यानी हमारा SCL वह भी कोईसा dilute hydrochloric acid का sodium hydroxide का dilute ethenoic acid का lemon juice का water का इन सब का pH आपको टेस्ट करना है और pH कितना आता है वह लिखना है इसके अलामा आपको लिटमस solution लिटमस टेस्ट करना है SCL NaOH जिंक इन सब चीजों का चेक करना है जिंक metal का sodium carbonate का ठीक है तो यह आप अगर स्कूल जाएंगे तो ही चेक कर पाएंगे जब आप लैब में होंगे तभी चेक कर पाएंगे घर में तो करी नहीं सकते performing and observing following reaction and classify them into इन reactions को classify combination, decomposition, displacement, double displacement इनका आपको classification पता अच्छी है action, water on quicklime यहाँ पर यह quicklime के साथ crystal यह आपको करने है term 1 में chapter से जो भी reaction है chapter 1 से chapter 2 इसके अलावा आपको बोल रहा है observing the effect of ZNFE on the solution okay तो यह आपका जो series होते है reactivity series कौन किसको displace करें reactivity series के according आपको इनके experiment करने हैं और amazing ZNCO metals observing the reactivity okay यह सारा reactivity series पे based है कि reactivity series अगर आपको याद होगी तो आप यह चीजे ऐसे ही बता लोगे ठीक है कि कौन किसको displace करता है इसे सारा खेल reactivity series का होता है experimental show due to carbon dioxide giving out इसके अलावा CO2 का test आपको करना है यहाँ पे आपको tracing light passing through a rectangular okay यह light chapter से एक experiment होता है इस तरीकी का कांच का glass lab लेना होता है और एक तरफ से light entering करते हुए हमें pin लगाना होता है और light exit करते हुए बाहर से pin लगाना होता है यह भी आप physics lab में ही जाके कर सकते हो हमें light का path trace करना होता है तो यह सारे experiment आपको term 1 में दिये है जो term 1 के chapter है उससे और यह सारे term 2 से आपको दिये हुए है यह आप देख सकते हो यहाँ पे आपको बताया जा रहा है knowledge के लिए कितना है knowledge concept के लिए कितना है तो यह पूरा आपका contribution है complete slivers है slivers को मैं टेलिग्राम पे share कर दूँगी और अब मैं आपको proper strategy बताऊंगी कि अब आप term 1 के लिए क्या strategy follow करेंगे देखिए अभी term 2 को भूल चाहिए वो होगा December में उसको फटा फट से करके हम MCQ की preparation करेंगे वो भी OMR sheet में और कोई theory हो आपकी तो comment में बताएंगे साथ में वीडियो को गैस प्लीज जल्दी से जल्दी शेयर कर दीजिए बच्चों को सबसे पहले आपको मैं स्लिवस बतारही हूं तो बच्चों को शेयर कर दीजए चानल को सबस्क्राइब कर आपको जल्दी से जल्दी जरी आपory अब बहुत ही अच्छे सटीक तरीके से कर सकें